Hello everyone, मैं हूँ koshila और आप सभी का स्वागत है मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में। अभी देखिए सुबह के करीब सात बज रहे थे और हम हाउस वाइफ का जो भी डेली का रूटीन होता है घर की साफ़ सफाई के साथ ही स्टार्ट होता है। और अभी देखिए सुबह के करीब सात बज रहे थे लगभग और सारे काम लगभग ख़त्म हो गए थे और बस मुझे घर की सफाई में से बस यही था, पोछा मारना बाकी था मेरा। सारे कोई उठ चुके हैं। सुबह में जितना जल्दी सब कोई उठते हैं ना, हम हाउस वाइफ का उतना जल्दी से जल्दी काम भी ख़त्म हो जाता है। और छुट्टी के दिन ही लेट होता है क्योंकि छुट्टी के दिन सब कोई <laughs> लेट से उठते हैं इस वजह से। और यहाँ पे देखिए ये लास्ट रूम का मुझे पोछा मारना बाकी रह गया था तो वही मैं मार ले रही हूँ। और आज ना और दिन से भी ज़्यादा धूप जो है वो थोड़ी सी कम है, तो हम लोगों ने कुछ सोच के रखा हुआ था और वो काम ना करने में काफ़ी ज़्यादा लेट भी हो गया है। क्यों लेट हो गया है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो यहाँ पे देखिए घर की साफ़ सफाई करने के बाद यहाँ पे आंगन में थोड़ी सी चूल्हा के पास और बैक साइड हमारे मतलब फ्रंट साइड आप बोल बोल सकते हैं, उधर थोड़ा सा लिपाई करना था। वो करने के बाद देखिए हम लोग सुबह सुबह आज ये काम पे लग गए हैं। हम लोग काफ़ी दिन से सोच रहे थे कि ये काम हमें करना है, हम कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि देखिए ठंडा ख़त्म होते होते ना एक होता है कि आज हो कर लेंगे ये काम, बट कुछ ना कुछ रीज़न की वजह से, जैसे कभी त्यौहार आ जा रहे हैं, कभी कुछ गेस्ट आ जाते हैं या कहीं हमें जाना पड़ जाता है, इस वजह से ये काम ना लेट हो जा रहा था हम लोग का। तो फाइनली आज हमें टाइम मिला तो सोनल ने सुबह ही बोला कि आज थोड़ा सा मौसम ठीक है, उतनी तेज़ धूप नहीं है तो यहाँ पे धोने में इजी होगा। तो हम लोगों ने सुबह सुबह ये कंबल फुला दिए थे पानी पे, ताकि थोड़ा सब फूले ना तो इजी हो जाता है इसे छुड़ाना। और आप मशीन में भी वॉश कर सकते हैं, उससे भी छूट जाता है। लेकिन ये कंबल जो है ना हम लोग स्टार्टिंग से जो इस्तेमाल कर रहे थे ठंड के मौसम में वो लास्ट तक ही, क्योंकि इतने ज़्यादा हेवी नहीं थे तो हल्के ही थे।
वन टू थ्री। छोटा मेरा।
तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ हम दोनों माँ बेटी मिलके कंबल की सफाई करने में लगे हुए थे। और एक कंबल तो सोनल यूज़ करती थी, एक कंबल हम लोग यूज़ करते थे और दो कंबल बाकी थे धोने के लिए, बट आज के लिए हम लोग के लिए ये काफ़ी था। मतलब दो कंबल हम लोगों ने सोच के रखा था कि इसे वॉश करके फिर रख देना है।
और इस बार ना बहुत ज़्यादा लेट हो गया हम लोग का ये सब धोने में। मतलब हमेशा हम लोग सोचते थे कि आज धोएंगे, बट कुछ ना कुछ काम पड़ जाता था, तो इस वजह से ये काम हम लोग का लेट हो गया। बट फाइनली देखिए आज हम लोगों ने ये काम अपना कंप्लीट कर लिया और अब इसे हम लोग आ, मतलब रख देंगे तो फिर थोड़ा सा जगह भी खाली हो जाएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा हमें। तो यहाँ पे दोनों कंबल धो के मैंने एक एक कंबल चेयर पे डाल दिए हैं ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। तो तेज़ धूप रहेगी ही बाद में, इस वजह से मैंने इसे इस तरह से रख दिया। फिर उसके बाद में इसको छत में ले जाऊंगी ताकि ये इसका सारा पानी निकल जाएगा तब, क्योंकि जब तक पानी रहेगा ये बहुत ज़्यादा मतलब हेवी भारी लगता है, तो <laughs> इससे कुछ हो नहीं पाएगा हम लोग का। ऊपर ले जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। तो सारा पानी जब इसके निकल जाएंगे तब हम उसको छत के ऊपर डाल देंगे। तो अभी देखिए फाइनली मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका था। नहा धोआ के अभी हम आ गए हैं पूजा करने के लिए। और सरहुल पूजा के बाद आज फर्स्ट टाइम हम लोग मतलब न्यू झंडा का पूजा कर रहे हैं, तो अच्छा लग रहा था। तो नाश्ता पूजा वगैरह करके यहाँ पे देखिए हम लोग नाश्ता कर रहे हैं। तो सब कोई नाश्ता कर चुके थे, बस मैं ही लेट थी क्योंकि बहुत ज़्यादा काम हो गया था आज। और यहाँ पे देखिए नाश्ता में रात की लेफ्ट ओवर बैगन आलू की सब्ज़ी है और आज सुबह में मैंने बनाया है भिंडी आलू की सब्ज़ी, साथ में है रोटी। तो अभी हम नाश्ता कर लेते हैं। और यहाँ देखिए नाश्ता करने तक यहाँ पे मेरा जो कंबल है वो सारा पानी छोड़ चुका है, तो अभी थोड़ा सा हल्का हो गया है। और सोनल ना यहाँ पे पावदानी वगैरह भी धो दिया है। तो कंबल को मैं ऊपर डाल देती हूँ क्योंकि इसे फिर ना जल्दी सूख जाएंगे और तेज़ धूप है ना तो एक ही दिन में सूख जाएगा। और ये कंबल वगैरह सब एक ही दिन में सूख जाते हैं ना तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर इंतज़ार करो नेक्स्ट डे फिर निकालो सुखाओ, तो वैसे अच्छा नहीं लगता है। और अभी ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा था, लगभग ग्यारह के करीब बज रहे थे। तो शाम होते होते यहाँ पे अक्सर धूप रहती है, तेज़ धूप वो भी <laughs> गर्मी के दिनों में, तो ये ईज़िली सूख जाएंगे। तो फाइनली ये काम कंप्लीट हो गया, तो हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो यहीं पे मैंने दोनों कंबल फैला दिए थे। और अभी देखिए फ्रेंड्स ये करीब दोपहर का ही टाइम हो रहा है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था। मैंने लंच भी नहीं किया हुआ है अभी, बस लंच चढ़ाया हुआ है। लेकिन हम लोगों ने ये जो हम लोग अपना फेस्टिवल में साड़ी पहने थे ना वो सब भी वॉश कर दिए थे, तो वही सब सूख गए हैं। देखिए धूप में ज़्यादा देर देर तक नहीं रख सकते ना, कलर थोड़ा सा डाउन हो जाता है इस वजह से। तो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं इसे और सूख गए थे जल्दी ही। तो बारह बज रहे थे करीब, तो मैंने इसे उठा लिए। और सीनू पता है बहुत ज़्यादा बदमाशी कर रहा था, मैंने उसे नहला उला के मतलब सारा रेडी कर दिया था। बट जब भी देखता है ना पानी वगैरह कहीं तो वो खेलने के लिए रेडी हो जाता है, उसे बहुत अच्छा लगता है खेलना इस तरह।
तो अभी बस ये साड़ी सबको अच्छे से फ़ोल्ड कर देना है और ये साड़ी हम लोग तो बस ऐसी पूजा वगैरह में ही पहनते हैं और या फिर यही हमारा फेस्टिवल आएगा तभी हम लोग ये साड़ी पहनेंगे। और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये साड़ी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये ना पिछले बार ही ख़रीदाया था, बट पिछले बार ना मीन्स क्या हुआ था ना, हम पहन ही नहीं पाए थे। तो ये फ़र्स्ट पिछले साल ही ख़रीदाया था, पर मैंने ना इस साल इस साड़ी को पहना है। और पिछले साल पता नहीं शायद मैंने कुछ करवाने के लिए दे दिया था और ना लॉकडाउन हो गया था, तो ना ये साड़ी फिर मुझे मिली ही नहीं थी। तो इस वजह से फिर <laughs> मुझे पुरानी साड़ी पहननी पड़ी और इस साल मैंने ये नई साड़ी पहनी है। और यहाँ पे देखिए सारे चीज़ को मैंने अच्छे से फोल्ड कर दिया है। और यहाँ पे ना सीनू ना धीरे धीरे बदमाशी कर रहा था, बाकी सब कोई तो अंदर थे, लेकिन यहाँ पे देखिए वो ना पानी में खेलते खेलते अपना जो गंजी है उसे भिगो देता है। तो उसे भीगा हुआ कपड़ा पहनना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, थोड़ा सा भी भीगता है ना तो वो फिर बोलता है कि मम्मी चेंज कर दो इस तरह का। तो यहाँ पे देखिए मैं उसके टी शर्ट मतलब गंजी देख रही थी, बट वो गंजी मुझे नहीं मिला। तो फिर बाद में अंदर से निकाल के मैंने उसे बस ऊपर से टी शर्ट डाल दिया है, गंजी मैंने डाला भी नहीं है। और अभी वो यहाँ पे देखिए इस तरह से आराम से बैठ गया है। तो बस उसका अभी मैं चेहरा वगैरह अच्छा से मुँह हाथ अच्छे से पोंछ के अभी मैं उसको खाना खिलाने के लिए ले जाऊँगी। और अभी गर्मी का दिन आ गया है ना, तो उसे सुला भी देती हूँ थोड़ा सा और मैं खुद भी आराम करने के लिए लग जाती हूँ, क्योंकि इतना लंबा दिन है ना, आप दिन भर बच्चों को ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं कि वो खेलते रहे। थोड़ा सा वो लोग सो जाते हैं ना तो उन्हें भी अच्छा लगता है, थोड़ा सा एनर्जेटिक और फील करते हैं, थोड़ा सा फ्रेश फील करते हैं। तो इसलिए खाना वाना खिला के हम उसको सुला देंगे। और अभी देखिए शाम के करीब चार, साढ़े चार के करीब बज रहे थे और यहाँ पे अभी हम लोग ना सो के उठ चुके हैं। सीनू भी सो के उठ चुका है, तो उसे हम लोगों ने शाम का ऐसे बिस्किट खाने के लिए दे दिया है पानी के साथ। और यहाँ पे देखिए कंबल भी मैं छत से लेकर आ गई हूँ क्योंकि कंबल सूख चुके हैं और जो भी कपड़े सब थे वो सारे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ना हम लोग को अचानक से बहुत शौक हो जाते हैं क्योंकि पता है सीनू ना बिस्किट खा रहा था पानी के साथ, तो वो बिना बोले उस बर्तन को ना किचन में ले गया और सिंक में रख देता है। तो हम लोग ना बहुत ज़्यादा कभी-कभी होता है ना बच्चे बिना बोले भी अच्छे काम करने लगते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे हम लोग उसको शुरू से ही सिखाते आए हैं, इस वजह से वो कर रहा है। तो कभी-कभी बच्चे ऐसे काम करते हैं ना कि बिना उन्हें शाबाशी दिए मन रहा नहीं जाता है। तो हम लोग भी बहुत खुश हुए कि चलो बच्चा सीख रहा है। और अभी देखिए ये शाम का समय हो रहा था और ये जो मटर है ना, जो मैंने आप लोगों को पिछला ब्लॉग में शेयर किया था, जो मटर सूख गए थे वही मटर मैंने फुला दिए हैं, पानी पे फुला दिए थे दिन में, तो वो अच्छे से फूल गए हैं। तो वही अभी हम लोग शाम में ऐसी छोटी छोटी भूख लगती है ना तो उसी के लिए मैंने इसे थोड़ा सा उसको फ्राई करेंगे हम लोग एक मसालों के साथ। तो यहाँ पे मैंने सरसों तेल लिया है और साथ में डाल दिया है मिर्च और प्याज। और इसको भूनने के बाद यहाँ पे जो हम लोगों ने मटर फुलाए थे वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं बाहर चूल्हे पे ही बना रही हूँ क्योंकि देखिए आजकल गैस के दाम ना बहुत ज़्यादा बढ़ रहे गए हैं और आजकल मैं डेली बाहर ही खाना बना रही हूँ। रात में एक टाइम कोशिश करती हूँ क्योंकि सुबह में तो अभी सीनू को हम लोग स्कूल डाल दिए है ना तो थोड़ी बहुत हड़बड़ हो जाती है। बट अभी मैं जैसे कि शाम में रोटी सब्ज़ी वगैरह सब यहीं चूल्हे पे बनाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मटर को मैंने हल्के से फ्राई कर दिया है नमक डाल के। उसके बाद एकदम मीडियम आंच पे इसे भूनना है ताकि ये जले नहीं। लेकिन ना मिट्टी के चूल्हे पे जो होता है ना लकड़ी का आँच कभी बढ़ जाता है, कभी घट जाता है, कभी पता ही नहीं चलता है। तो मीडियम आंच पे पकाना है ताकि ये धीरे धीरे पके। और यहाँ पे देख सकते हैं एकदम इसे चलाते हुए लगातार कम से कम हम लोगों ने इसे करीब पाँच मिनट तक भूना था ताकि ये अंदर से पक जाए। नहीं तो ऐसा होता है ना ऊपर ऊपर ये पक जाते हैं लेकिन अंदर कच्चे ही रह जाते हैं। तो जब आपको लगे कि ये बिल्कुल अच्छे से भुन चुके हैं तब आप हम इसमें डाल दे रहे हैं मिक्स मसाला। जो सब्ज़ी वाला मिक्स मसाला आता है ना वही हम यहाँ ऐड कर दे रहे हैं। आप चाहे तो लाल मिर्च और साथ में हल्दी पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मिक्स पाउडर, मिक्स जो मसाला पाउडर आता है उसमें तो सारे कुछ मिले हुए होते हैं ना, तो आप नहीं भी डालिएगा तो भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पे देखिए मेरा आँच कभी बढ़ रहा था कभी घट रहा था ना, तो कढ़ाई पे कुछ कुछ चिपक भी गए थे ऐसे। लेकिन अब देखिए ये बिल्कुल रेडी हो गया है हम लोग का मटर का भुजिया। बहुत ही अच्छा लगा था खाने में, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स आज का ब्लॉग भी मेरा यहीं तक था। वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पे लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.